हेलो बच्चों welcome to Adhyanics सो आज मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ। बहुत सारे बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम होती है कि जब उनको DIFFERENTIATION करना होता है एंड जब उसमें चेन रूल लगाना होता है तो कंपटीशन, ये बेसिकली कंपटीशन के लिए मैं बता रहा हूँ। एंड जब उनको चेन रूल लगानी होती है ना, सो वहाँ पे उन्हें बहुत सारी कन्फ्यूजन आ जाते हैं, कैसे बनाएँ, क्या रखे, यू रखे, टी रखे, किसको क्या लेट करके बनाना है, तो वहाँ पे वो फंसने लगते हैं। तो उसके लिए मैं एक सिंपल सा मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ कि कैसे ऐसे DIFFERENTIATION वाली जो प्रॉब्लम्स होती है उनको सॉल्व करना है। जैसे मैं पहला क्वेश्चन लेता हूँ। पहला क्वेश्चन मैंने लिया है y is equals to sine five x. This my first question. अब इसका DIFFERENTIATION करना है तो आप देखो, आप इसमें देखो एक फंक्शन किसका है, साइन का, एक फंक्शन किसका है, एक्स का, ठीक है। सो आप क्या करो, dy by d x differentiation ऐसी करते हैं हम। अब जब dy by D x आप करोगे एंड वाई की जगह पे क्या है आपका, साइन फाइव एक्स। तो पहले आप साइन का DIFFERENTIATION बताओ क्या होता है। तो साइन का DIFFERENTIATION क्या होता है, कॉस, और उसका फंक्शन क्या है, फाइव एक्स। एंड फिर उसके अंदर क्या है, ये छोटा सा फाइव एक्स। तो अब फाइव एक्स का DIFFERENTIATION कर लो आप, d by d x of five x. तो अब इसका क्या हो जाएगा, फाइव एक्स का फाइव कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा और d x by d x one, तो इसका DIFFERENTIATION हो जाएगा five cos five x. Simple है। अब मैं दूसरा क्वेश्चन लेने जा रहा हूँ। ओके, सो अब दूसरे क्वेश्चन में मैं ले रहा हूँ y is equals to log sine x square, sine x square मैं ये ले लिया एंड यहाँ पे मैंने मॉड लगा दिया। मॉड इसलिए लगाया क्योंकि साइन लॉग के साथ आप निगेटिव फंक्शन नहीं रख सकते हो, ठीक है। सो अब आपको हमें इसका DIFFERENTIATION करना है। सो फिर हम करेंगे dy by d x. So अब d by d x, y क्या है आपका, log mod of sine x square, ठीक है। इसका DIFFERENTIATION करना है तो पहले आप लॉग, लॉग का DIFFERENTIATION कीजिए। तो लॉग का DIFFERENTIATION क्या होता है आपका, वन अपॉन एक्स। सो यहाँ एक्स की जगह पे क्या है आपका पूरा sine x square, sine x square. अब साइन का DIFFERENTIATION करना है आपको, तो अब आपका किसका DIFFERENTIATION होगा, डी बाई डी एक्स, और ब्रैकेट में क्या रहेगा आपका अंदर वाला फंक्शन पूरा साइन एक्स स्क्वायर। सो अब इसका DIFFERENTIATION करो आप। सो ये तो one by sine x square रह ही गया एंड साइन का DIFFERENTIATION क्या होता है, कॉस एक्स। सो एक्स के जगह पे आपका क्या है, एक्स स्क्वायर। सो यहाँ हो जाएगा कॉस एक्स स्क्वायर एंड अब आपके अंदर एक्स के जगह पे क्या है आपका एक्स स्क्वायर। अब इसका DIFFERENTIATION आपको करना बाकी रह गया।
x square okay so अब इसका क्या हो जाएगा मेरा? Cos x square by sine x square इसको हम लोग लिख सकते हैं कॉट एक्स स्क्वायर एंड यहाँ पे d d by d x of x square यहाँ डिफ्रेंसिएशन एक्स स्क्वायर का क्या होता है आपका? टू इंटू एक्स सो इसका डिफ्रेंसिएशन आपका क्या हो जाएगा? Two x cot x square कितना सिंपल है ना? अब मैं तीसरा क्वेश्चन लेता हूँ, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। Third question is my y is equals to sine e to the power e x to the power three ठीक है? तो अब यहाँ देखो साइन है, फिर एक फ़ंक्शन ई एक्स का है ओके एंड फिर फ़ंक्शन एक्स क्यूब का है। ठीक है डिफ्रेंसिएशन सिंपल वैसे ही करेंगे हम। सो डी बाई डिफ्रेंसिएशन ऐसे करते हैं d y by d x okay so यहाँ पे डी लिखो वाई के जगह पे क्या है? Sine e x to the power three upon d x okay sine का डिफ्रेंसिएशन फिर कॉस और जो तुम्हारे ये फ़ंक्शन इसको एज it छोड़ दो एक्स क्यूब अब ये तो फ़ंक्शन x का है नहीं सो अब इसका भी डिफ्रेंसिएशन आपको करना होगा so d by d x और ये क्या हो गया आपका e x cube okay so okay अब ई का ई का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है? सो, ई का differentiation e to the power x का होता है e to the power x ही तो उसको एज it is छोड़ दोगे आप तो ये आपको क्या हो जाएगा? Cos e to the power x cube into e x to the power three अब लेकिन e to the power x का होता है यहाँ पे e to the power x ना कि e to the power x cube है। सो, अब d by d x of x cube करोगे आप। कितना सिंपल है ना? अब इसका डिफ्रेंसिएशन आप कर लो तो ये क्या हो जाएगा? थ्री एक्स स्क्वायर सो आपका हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर इसका डिफ्रेंसिएशन ये वाला सब ऐसे उतार दो ये e to the power x cube into cos e x to the power three so बहुत ही सिंपल डिफ्रेंसिएशन है। ये सारे ट्रिक्स आप competitive papers में लगा सकते हो कि कैसे सिंपली आप कोई भी फ़ंक्शन आपको गिवन हो, अगर वो फ़ंक्शन ऑफ़ फ़ंक्शन है तो उसका कैसे आप डिफ्रेंसिएशन करोगे, उसके लिए ट्रिक बहुत ही हेल्पफुल है। मैं फोर्थ क्वेश्चन यहाँ लिख रहा हूँ और इसका खुद से आप डिफ्रेंसिएशन करके देखना, ठीक है? Y is equals to five log cos x to the power five, ठीक है? सो इसका डिफ्रेंसिएशन करके आप कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करिए। ओके बच्चों, thank you.